नमस्कार friends, peacefull home and environment channel में आप सबकी स्वागत है और मैं मिसेस थारा। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में एक जैविक Fertiliser बनाना सीखेंगे, जिस जैविक Fertiliser को हम लोग बिल्कुल मुफ्त में अपने घर पर बना सकते हैं। ये जो Fertiliser है, जिस चीज़ से हम लोग इस Fertiliser को बनाएंगे, ये चीज़ लगभग हम सभी लोगों के घर में पाया जाता है। हम सभी लोग इस चीज़ को यूज़ करते हैं और इसके बाद उसको फेंक देते हैं। तो फेंके हुए एक इंग्रेडिएंट से आज हम लोग एक बहुत ही अच्छी Fertiliser बनाएंगे, जिसकी प्रयोग से आप अपने गार्डन की जो पौधे हैं उसको फूलों से, फलों से और सब्जियों से भरा रख सकते हैं। आज हम लोग नींबू की छिलके की Fertiliser बनाएंगे। नींबू के छिलके जो है वो हमारे पौधे के लिए बहुत बेनिफिशियल होती है। नींबू के छिलके में विटामिन तो होते ही है, विटामिन के साथ-साथ और भी कई तरह के न्यूट्रिएंट उसमें पाया जाता है जो हमारे पौधे के लिए बहुत अच्छी होती है। और सबसे बड़ी बात यह है, ये जो नींबू की छिलके की Fertiliser है, ये नींबू के छिलके की Fertiliser हमारे पौधे की जो मिट्टी है उसको उसकी एसिडिक लेवल बैलेंस रखने में, उसको एसिडिक रखने में सहायक होते हैं। ज़्यादातर जो प्लांट होते हैं वो एसिड लविंग प्लांट होते हैं और मिट्टी में अगर एसिडिक जो बात है, मिट्टी अगर एसिडिक हो तो उस पौधे में बहुत अच्छी फूल फल सब्जियां होते हैं। मिट्टी अगर अल्कलाइन हो जाए तो उस पौधे में फूल नहीं आते हैं और फल सब्जी की तो बात ही नहीं है। इसलिए हम लोग कोशिश करते हैं हमेशा कि मिट्टी को एसिडिक रखा जाए और ये जो Fertiliser है, ये फर्ट-, ये Fertiliser हमारे पौधे की जो मिट्टी है उसको एसिडिक रखने के लिए बहुत सहायक होते हैं। नींबू के जो छिलके हैं ये हम सभी लोग फेंक देते हैं। नींबू की जो रस है वो लेने के बाद ये जो छिलके हैं ये हम लोग फेंक देते हैं। लेकिन इसको अगर हम लोग Fertiliser बना लेंगे तो आप सोचिए कितनी अच्छी बात हो सकती है हमारे गार्डन के लिए। तो चलिए कैसे बनाएंगे और कैसे प्रयोग करेंगे ये सब बात, ये सभी बातें जान लेंगे। लेकिन उसके पहले बोलेंगे, अगर आप चैनल में नए फ्रेंड हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दीजिए ताकि मेरी हर इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अनुरोध है लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग नींबू की छिलके से बिल्कुल मुफ्त में आज एक बहुत ही अच्छी Fertiliser बनाना सीख लेते हैं।
तो नींबू के छिलके की जो Fertiliser हम लोग बनाएँगे, इसके लिए हम लोग लेंगे नींबू की छिलके और पानी। ये जो आधा लीटर की बॉटल आप देख रहे हैं, मैं इस बॉटल में नींबू की छिलके की Fertiliser बनाई थी। आप किसी और मग्घे में या बाल्टी में भी बना सकते हैं। अभी इसको बनाने के लिए हम लोग आठ दस नींबू के छिलके लेंगे। आधा लीटर पानी में अगर बना रहे हैं, आप आधा लीटर पानी की बॉटल में अगर बना रहे हैं तो आधा लीटर पानी के बॉटल के लिए हम लोग आठ दस नींबू के छिलके लेंगे। लेकिन यहाँ पर मैं एक बात बताना चाहूँगी फ्रेंड्स, ये जो नींबू के छिलके की Fertiliser है ये बिल्कुल घरेलू है, ऑर्गेनिक है, इसलिए थोड़ी सी कम ज़्यादा हो जाए, अगर नींबू के छिलके की मात्रा अगर थोड़ी सी ज़्यादा भी हो जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, जैसे जैसे घर से हम लोगों को नींबू की छिलके मिलती रहेगी हम लोग बॉटल में डालते जाएँगे और उसके बाद जब आठ दस या दस बारह चौदह नींबू का छिलका पानी में डाल लेंगे, उसके बाद हम लोग इसको चार से पाँच दिन रख देंगे एक शेडी एरिया में और उसके बाद इसको हम लोग यूज़ करेंगे। तो ये जो आधा लीटर की बॉटल है, इसमें आप देख रहे हैं, इसी बॉटल में मैं ये नींबू का जो नींबू के छिलके की जो Fertiliser है ये मैं बनाई थी। अभी मैं दोबारा इसमें फिर से बनाऊंगी। तो ये जो नींबू के छिलके हैं, एक बार बनाने के बाद दोबारा भी आप उसमें पानी डाल के बना सकते हैं। एक नींबू के छिलके को हम लोग दो बार Fertiliser बनाने के लिए यूज़ करते हैं। दो बार Fertiliser बनाने के बाद हम लोग उसको फेंक देंगे और फिर नए नींबू के छिलके से नए Fertiliser बनाएंगे। तो हम लोग कैसे बनाएंगे, चलिए ये देख लेते हैं। तो ये जो बॉटल है इसकी तीन पार्ट पानी, इसके तीन पार्ट पानी से भर लेंगे और एक पार्ट खाली रखेंगे, क्योंकि इस बॉटल को हम ढक्कन लगा के रखेंगे तो गैस बन सकता है, इसलिए एक पार्ट खाली रखेंगे और तीन पार्ट में पानी भर लेंगे और उसके अंदर आठ दस या दस बारह नींबू के छिलके हम लोग भर लेंगे। और इसके बाद इसको रखेंगे एक शेडी एरिया में। चार से पाँच दिन रखने के बाद हम लोग ये जो नींबू का जो नींबू पानी है उसका कलर ऐसा हो जाएगा और उसके बाद हम लोग उसको प्रयोग करेंगे अपने गार्डन में या पौधे में। लेकिन फ्रेंड्स, हमेशा याद रखिएगा कि इसको डायरेक्ट कभी भी पौधे की मिट्टी में प्रयोग नहीं करना है। ये जो नींबू पानी तैयार हुआ है या नींबू की जो Fertiliser तैयार हुई है, इसको हमेशा हम लोग प्लेन वाटर के साथ मिलाकर या मिक्स करने के बाद ही हम लोग पौधे में प्रयोग करेंगे। तो ये आधा लिटर Fertiliser मैं बनाई थी, इसको मैं आ, आ, मिक्स करूँगी पाँच लीटर प्लेन वाटर के साथ। तो पाँच लीटर प्लेन वाटर में मैं ये Fertiliser मिक्स की हूँ और अभी इसको हम पौधे में प्रयोग करेंगे। तो पौधे में कितना प्रयोग करा, करना है फ्रेंड्स, ये जो Fertiliser बना है ये बहुत ही सेफ़ है। ये थोड़ा कम हो गया, थोड़ा ज़्यादा हो गया तो किसी बात की प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, आपके गार्डन में अगर बहुत ज़्यादा पौधा है तो हर पौधे में थोड़ा-थोड़ा डाल सकते हैं। और अगर दो चार पौधा है तो पौधे की पूरे मिट्टी को गीला करने के लिए भी आप ये, ये, ये जो Fertiliser है उसको पूरी तरह से आप मिट्टी को गीला करने के लिए भी डाल सकते हैं। तो ये जो Fertiliser हम लोग आज बनाए हैं नींबू के छिलके से, इस Fertiliser को हम लोग महीने में एक बार पौधे में प्रयोग कर सकते हैं। महीने में एक बार अगर नियमित रूप से हम लोग इस Fertiliser को प्रयोग करेंगे तो फ्रेंड्स आप देखेंगे कि आपके पौधे गार्डन की पौधे की जो पहले जितना फूल या फल आपको मिलता था उस उसके हिसाब से ज़्यादा फूल फल मिलने लगेंगे और आपके गार्डन की जो पौधे हैं वो हमेशा फूलों से फलों से भरा रहेगा। तो फ्रेंड्स आज इतना ही।